पहले बात करते हैं पैरा कमांडो होता क्या है। para commandos Indian army की पैराशूट रेजिमेंट की एक स्पेशल फोर्स है, जिसे direct action, counter terrorism, unconventional warfare, counter attack जैसे स्पेशल ऑपरेशन के लिए 1966 में स्टैब्लिश किया गया। इनकी पहचान इनकी पहचान होती है ये बलिदान वाला बैच, और ये बैच केवल para commandos के पास होता है और किसी के पास नहीं। para commando दुनिया की बेहतरीन फोर्सेस में से एक है और सबसे डेंजरस फोर्स भी। बात करें इनके मोटो की तो इनका मोटो है man apart every man an emperor. इनको काफी बड़े-बड़े ऑपरेशंस को हैंडल करने के लिए तैयार किया जाता है। बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की कि अगर आप एक para commando बनना चाहते हो तो वो आप कैसे बन सकते हो। इसके लिए कोई भी डायरेक्ट एंट्री नहीं होती, यानी आप डायरेक्ट para commando के लिए अप्लाई नहीं कर सकते। आपको सबसे पहले इंडियन आर्मी ज्वाइन करना होता है, चाहे आप ऑफिसर के रूप में इंडियन आर्मी ज्वाइन करो या फिर सोल्जर के रूप में। जब आप इंडियन आर्मी ज्वाइन कर लेते हो उसके बाद आप para commando के लिए अप्लाई कर सकते हो। बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो इसके लिए आपका टेंथ, ट्वेल्थ या फिर ग्रेजुएट होना जरूरी है। यानी कि अगर आप टेंथ पास हो तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, अगर आप ट्वेल्थ पास हो तब भी, और ग्रेजुएट हो तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। बात करें एज लिमिट की तो para commandos के लिए कोई फिक्स एज लिमिट नहीं होती, लेकिन मैक्सिमम टाइम इसमें 20 से 25 साल के यंग सोल्जर को लिया जाता है। इसका रीजन यह है कि para commando की ट्रेनिंग में उन्हें बहुत हार्ड वर्क करना होता है, जिसके लिए सोल्जर का यंग होना काफी जरूरी है। इसकी प्रोसीजर काफी टफ होती है और कोई ओल्ड मैन उस प्रोसीजर को पार नहीं कर पाता। इसके लिए कमीशन और नॉन कमीशन दोनों तरह के आर्मी पर्सन अप्लाई कर सकते हैं। चाहे आप किसी भी रैंक पर हो, आप para commandos के लिए अप्लाई कर सकते हो। बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर की तो इसके लिए आप साल में दो बार अप्लाई कर सकते हो। अगर आपको बनना है एक para commando तो सबसे पहले आपको पैराट्रूपर क्वालिफाई करना होता है, जो कि है तीन मंथ की प्रोसेस। आपको तीन महीने तक एक प्रोसीजर से गुजारा जाता है। अगर आप उसे क्वालिफाई कर लेते हो, यानी उस प्रोसीजर में क्विट नहीं करते, तो आपको आगे की प्रोसीजर के लिए सेलेक्ट किया जाता है, वरना आपको वापस आपकी रेजिमेंट में भेज दिया जाता है। अगर आप ये तीन मंथ की प्रोसीजर कंप्लीट कर लेते हो, उसके बाद आपकी दूसरी प्रोसीजर शुरू होती है, जो होती है छह महीने की पैरा स्पेशल फोर्स। इसमें आपको छह महीने तक मेंटली और फिजिकली परखा जाता है कि आप एक पैरा कमांडो बनने लायक हो या नहीं। यह प्रोसीजर दुनिया की सबसे बड़ी टफेस्ट और लॉन्गेस्ट प्रोसीजर होती है सिलेक्शन की। अगर आप इस प्रोसीजर को भी पार नहीं कर पाते तो आपको तब भी वापस आपके रेजिमेंट में भेज दिया जाता है। लेकिन अगर आप इस 180 दिनों की यानी छह महीने की प्रोसीजर को कंप्लीट कर लेते हो, उसके बाद आपकी एक साल की ट्रेनिंग होती है, जिसके बाद आपको ये बलिदान बैच दे दिया जाता है, जो कि किसी para commando को ही मिलता है। तब आपको पैरा स्पेशल फोर्स में शामिल किया जाता है। इसके बाद भी आपकी तीन साल तक ट्रेनिंग होती है, तब जाके आप एक para commando बनते हो। एक para commando 50 जंप लगाता है 33,500 फीट से और इसकी training naval diving school Kochi में होती है। तो ये थी कंप्लीट प्रोसेस एक para commando बनने की। एक para commando बनना बिल्कुल भी आसान नहीं है, ये बहुत टफ प्रोसेस होती है और बहुत ही कम कैंडिडेट इसके लिए सेलेक्ट हो पाते हैं। जितने भी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई करते हैं उसमें से 10% कैंडिडेट ही para commando special force में शामिल हो पाते हैं। तो अगर आप एक para commando बनना चाहते हो तो आपको अपनी फिजिकल फिटनेस और मेंटल फिटनेस पर बहुत ज़्यादा वर्क करना होगा, तभी आप इसको क्वालिफाई कर सकते हो। तो आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको समझ में आई होगी। अगर आपका वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट है तो उसे comment में लिखिए।